Hello my lovely student, this is Mansi, welcome back to the channel. इस सेशन में हम ray diagrams concave mirror के डिस्कस करने वाले हैं। अगर आपने इसके पहले के सेशंस एक दो मिस करे हैं प्लीज़ जाके उनको देख लेना, स्पेशली रूल्स वाला, क्योंकि अगर रूल्स नहीं समझोगे तो यहाँ पे कुछ समझ में नहीं आएगा कि क्या हो रहा है। सो रूल्स वाला देख लेना, इंपॉर्टेंट टर्म्स जो हैं, क्या क्या किसका नाम होता है वो देख लेना, एंड then ray diagram समझना आपको बहुत ईजी लगेंगे, ठीक है। So without wasting any time let's start. सबसे पहले यहाँ पे बात हो रही है बियॉन्ड सी। क्या बियॉन्ड सी? वो कह रहे हैं अगर ऑब्जेक्ट हमारा बियॉन्ड सी है तो उसका जो इमेज है वो कहाँ बनेगा, कैसा बनेगा, वो हम इस रे डायग्राम से निकाल के दिखाएंगे। अच्छा, आप ऑब्जेक्ट की प्लेसमेंट कैसे करते हैं? जैसे कि आपको यहाँ पे सी पॉइंट ये है, बियॉन्ड सी मतलब यहाँ पे कहीं है, सो हम ऑब्जेक्ट को इस तरीके से दिखा देंगे कि ये हमारा ऑब्जेक्ट है। एक इस तरीके से एरो बनाएंगे और उसको हम अपना ऑब्जेक्ट मान लेंगे। नाउ द थिंग इज कि लाइट रे कैसे आएगी। अब लाइट जब भी पास होती है कभी भी ऐसा नहीं होता एक सिंगल लाइन से आ रही है, लाइट तो पूरे इसमें पड़ेगी मिरर पे, लेकिन हम एक फिक्स रखते हैं कि जो भी लाइट है, जो भी हमें लाइट पास करानी है वो हम इस तरीके से एक स्ट्रेट लाइन में कराती है। सबसे पहला मतलब जो हमारे रूल्स थे ना उनके हिसाब से, चार रूल्स थे, दो ही शायद ज्यादा यूज होंगे तो उस हिसाब से बनाते हैं। तो अब पहली रे कैसे बनाएंगे हम, लाइट ऑफ हमारी रे ऑफ लाइट कैसे बनाएंगे? ऑब्जेक्ट का जो ये टिप है इससे हम एक स्ट्रेट लाइन बना देंगे इस तरीके से कि ये मिरर पे जा रही है, एंड ये दोबारा बनाती हूँ मैं क्योंकि पैरेलल नहीं लग रही, इस तरीके से जा रही है ऐसे। सो ये हमने लाइन बना दी। अब क्या करें, मैंने इसको पैरेलल बनाया है प्रिंसिपल एक्सिस के। आपको सिर्फ ये दे रखा होगा कि इसकी पोजीशन क्या है, इसके आगे का सारा काम आपका। तो जो मेरा रूल नंबर वन था कि कभी भी प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल अगर हमारी लाइट रे होगी तो वो फोकस से पास होती हुई जाएगी। और हम यहाँ पे लिख लेते हैं, ये हमारा एफ पॉइंट है, ये हमारा सी पॉइंट है, ठीक है। ऑल्सो लाइट रे गई है, एरोज लगाना बहुत जरूरी है, तो इस तरीके से इस डायरेक्शन में गई है, ठीक है। अब हमें इसकी रिफ्लेक्टेड रे बनानी है, वो कैसे बनेगी? सिंपल भाई, यहाँ से फोकस से पास होते हुए इस तरीके से निकल जाएगी, ठीक है। सो ये हमने अपना एक रूल लगा के ये बना दिया, ऑल्सो इसको एरो बना देते हैं। अब भाई इमेज कहाँ बनी ये तो मुझे नहीं पता चला, सो इमेज के लिए दूसरा रूल यूज करेंगे। वो क्या था कि हमारी लाइट रे अगर सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास होते हैं तो उसका सेम ही पाथ होता है रिटर्न का, वो वाला करेंगे। सिंपल, देखो जरा, यहां से लिया, इसी टिप से दूसरी रे भी भेज रहे हैं, लेकिन वो हमारी सेंटर ऑफ कर्वेचर को इस तरीके से पास करती हुई जाएगी, लाइक दिस, ठीक है। एरो लगा देते हैं। अब दूसरा रूल के हिसाब से हमने इसको कहा कि इसको सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास करा दिया। ऑल्सो मैं थोड़ा सा इसको जूम कर देती हूँ, ओके, आई होप अब बिल्कुल क्लियर दिख रहा होगा। सो, दूसरी मैंने रे क्या कराई है, इसको क्या करा है, सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास करा है, वो यहाँ पे हिट करके वापस इसी डायरेक्शन में जाएगा। ये भी हम रूल में पढ़ के आए कि जब भी सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास होगी तो वापस सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ही जाएगी, ठीक है। तो अब यहाँ से हमें इमेज अपनी मिल जाएगी, कैसे बताती हूँ मैं, कलर चेंज कर लें जरा। हाँ, सो ये जो इनका इंटरसेक्शन पॉइंट है, ये पॉइंट जो है यहाँ पे बेसिकली हमारी इमेज बनेगी। अब ये पॉइंट नीचे है, मतलब एरो नीचे आए। सो इमेज को जब हम बनाएँगे इस तरीके से हमारी इमेज बनी है। एरो का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। एरो का रोल क्या है, इससे हमें पता चलेगा इमेज हमारी। देखो अगर इंटरसेक्शन ऊपर हुआ होता तो इमेज ऐसे बनती, मतलब हमारी स्ट्रेट ऊपर की तरफ डायरेक्शन बनता इमेज का। इंटरसेक्शन अगर नीचे है तो इमेज उल्टी बन रही है, इन्वर्टेड बन रही है, ठीक है। ये चीज समझ में आ गई। सो ये तो हो गया हमारा रे डायग्राम। अब इस रे डायग्राम से हमें क्या मिला वो दिखेंगे हम। हर रे डायग्राम में हमें तीन चीजें देखनी है। पहला इमेज की, इसको थोड़ा सा मैं लाइट कर लेती हूँ। सो, हमें एक तो बताना है इमेज की क्या पोजीशन है, इमेज का क्या साइज है और इमेज का क्या नेचर है, ठीक है जी। चलो इसमें बताओ इमेज की पोजीशन क्या है। यहाँ पे हमें दिख रहा है सी और एफ के बीच में बनी है इमेज। सो बिटवीन, बिटवीन, थोड़ा सा और इसको इधर कर देते हैं, चलो भाई यहाँ पे लिख देते हैं बिटवीन सी एंड एफ, मतलब हमारा सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस के बीच में इमेज बनी है। नेक्स्ट इमेज का साइज, आप देखो हमारा ऑब्जेक्ट का साइज कितना था, ये इमेज का साइज उससे छोटा है, तो हम यहाँ पे स्मॉल साइज नहीं लिखते, हम दो वर्ड्स यूज करेंगे, एक होता है डिमिनिश्ड, एक होता है एनलार्ज। तो अगर इमेज बड़ी बनेगी तो एनलार्ज लिख देंगे, इमेज छोटी बनेगी तो डिमिनिश लिख देंगे, और बहुत पॉइंट साइज इतनी बनेगी तो हाईली डिमिनिश। इसी तरीके से अगर इमेज बहुत बड़ी मिल रही है तो हाईली एनलार्ज, ठीक है, ये दो वर्ड्स यूज करेंगे। सो यहाँ पे छोटी बनी है, सो वील राइट डिमिनिश्ड, ठीक है। अभी मैं आपको समझा रही हूँ टर्म्स, इसे लंबा खींच रहे हैं, आगे आगे फिर हम फटाफट भी करेंगे। अब नेचर क्या होता है, इसमें दो ऑप्शन है आपके पास, या तो बनेगी इमेज वर्चुअल एंड इरेक्ट या बनेगी रियल एंड इन्वर्टेड। तो जब भी इमेज मिरर के सामने ही बन रही है, जैसे यहाँ पे हमारा ये बिहाइंड द मिरर है, इमेज कहाँ बन रही है, मिरर के आगे, तो जब भी इमेज मिरर के आगे बनती है तो वो रियल इमेज होती है। अगर इमेज बन रही है मिरर के पीछे तो हमें मिरर के पीछे नहीं दिखता, वो हमारी होती है वर्चुअल इमेज, ठीक है। लेकिन अगर मिरर के आगे ही, जैसे इस केस में आगे बन रही है, तो ये हमारी रियल इमेज होती है। और रियल इमेज हमेशा इन्वर्टेड बनेगी, तो रियल एंड इन्वर्टेड हमेशा साथ साथ चलेगा। इन्वर्टेड मतलब उल्टी। अगर इमेज ऐसे बन रही है, जैसे हमारा ऑब्जेक्ट क्या था, ये हमारा इन्वर्टेड नहीं है, हमारा ऑब्जेक्ट था इरेक्ट। जब सीधा होता है तो उसको एरेक्ट बोलते हैं एंड जब उल्टा होता है तो उसको इन्वर्टेड बोलते हैं, ठीक है। सो यहाँ पे हमारा नेचर ऑफ इमेज हो गया रियल एंड इन्वर्टेड, ठीक है। Inverted will always come with real और इरेक्ट हमेशा वर्चुअल के साथ आता है, ठीक है। सो ये हमारा पहला रे डायग्राम था, इससे आपको ये तीन चीजें पता चल गई। अब इसी तरीके से पांच और हैं। सो फटाफट से सेकेंड नंबर पे आ जाते हैं। सेकेंड है हमारे पास object between C and F. So C ये रहा, एफ ये रहा, इसके बीच में ऑब्जेक्ट बनाना है हमें। सो लेट्स गो, इस तरीके से लग रहा है बीच में थोड़ा सा शायद इधर उधर वैसे सेंटर ही लग रहा है। सो इन दोनों के बीच में मैंने बना दिया। सेम अपने वही रूल्स चलाएंगे। इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेती हूँ मैं, ठीक है। जब हमारे पास स्पेस है तो इसको अच्छे से यूज करेंगे। हाँ जी, तो अब क्या करना है हमें, पहला रे कैसे भेजेंगे, इसके बिल्कुल पैरेलल प्रिंसिपल एक्सिस के कलर चेंज कर लेते हैं, ब्लू कलर से बनाएंगे हम। अच्छा हो, सो ये बना इस तरीके से गया, ठीक है। एरो मार्क करेंगे, इधर भेजा है, एरो मार्क करना बहुत जरूरी है, मिस मत करना, ठीक है। यहाँ से रह गई क्या होगी, फोकस से पास होगी। सो चलो जी, इसको यहाँ से पकड़ के फोकस से पास करा देते हैं इस तरीके से। फिर से एरो बना देते हैं कि रे हमने इधर भेज दिया, ठीक है। पहला हमें मिल गया, लेकिन भाई इंटरसेक्शन पॉइंट कैसा मिलेगा, जब दूसरा रूल लगाएंगे। दूसरा रूल क्या है कि अब ऑब्जेक्ट से अब सी से पास कराओ, और लेकिन अब जब हम इसको सी से पास कराएंगे तो सी पॉइंट तो यहाँ है, मतलब ये इस तरीके से पास होके जाएगा, करेक्ट। ये चीज समझ आई। इंटरसेक्शन पॉइंट तो अभी भी नहीं मिला, लेकिन हमें देख के पता चल रहा है कि अगर इसको और लंबा लंबा करेंगे तो ये आगे जाके कहीं मीट हो जाएंगे। तो अभी के लिए इसको हम यहाँ पे कैसे एक्सटेंड करेंगे, ये मैंने इसको पकड़ा और फोकस, फोकस से नहीं हिलाना, यहाँ से इसको एक्सटेंड कर दिया, इसको पकड़ो और इसको एक्सटेंड कर दो। देख रहे हो अभी भी सी से ही पास हो रहा है, अभी भी नहीं मीट हुआ। यहाँ ले गए, फोकस से नहीं हिलाना। सो यहाँ आके ये कहीं हमारा मीट हो रहा है। That means कि जो हमारा ऑब्जेक्ट है वो कहाँ बन रहा है, इधर, और इंटरसेक्शन पॉइंट कहाँ है, नीचे है, तो ये इस तरीके से बनेगा। अब दिख रही है इमेज कितनी बड़ी बन रही है। फटाफट से तीन पॉइंट्स मेरे को बता दो। पहला हमें बताना है पोजीशन क्या है इसकी, दूसरा बताना है साइज क्या है, एंड तीसरा हमें बताना है नेचर क्या है। पोजीशन कहाँ है हमारी, अभी जहां हमने ऑब्जेक्ट रखा था बियॉन्ड सी, सी यहाँ है, अब इन्फिनिटी भी नहीं है क्योंकि मीट करते हुए दिख रहे हैं। अभी एक केस होगा जिसमें हमें मीट करते हुए भी नहीं दिखेंगे तो उसमें हम इन्फिनिटी लिख देंगे, बट यहाँ पे हमें पता चल, इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, हमें पता चल रहा है कि यहाँ कहीं मीट हो रहे हैं तो हम इसको बियॉन्ड सी लिख देंगे। सो पोजीशन हो गई बियॉन्ड सी, ठीक है। साइज की अगर हम बात करें तो दिख रहा है ये हमारा ऑब्जेक्ट था, ये इमेज का साइज है, कितना बड़ा है, बहुत बड़ा डिफरेंस है, तो हम लिख देंगे हाईली enlarged. Clear, ये चीज समझ में आ गई, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ तक। नेचर बता दो भाई, मिरर के सामने ही बन रही है, मतलब रियल है। रियल होगी तो इन्वर्टेड तो दिख ही रहा है मैं वैसे भी, और रियल है तो इन्वर्टेड तो होगी। सो इसका नेचर हो गया रियल एंड इन्वर्टेड। ठीक है, क्लियर, कोई दिक्कत नहीं है। सेकेंड रे डायग्राम हो गया। थर्ड पे चलते हैं। इसमें है हमारा object between P and F. P क्या है हमारा? पोल, पोल और फोकस के बीच में। सो यहाँ से लेते हैं अपना ऑब्जेक्ट, लगा देते हैं, रेड कलर से लगाते हैं ऑब्जेक्ट, पोल और फोकस के बीच में। यहाँ पे थोड़ा सा इसमें ध्यान से करना पड़ेगा, इसको मैं जूम भी कर लेती हूँ क्योंकि भाई देखो कितना पास पास आ रहा है। तो चलो थोड़ा सा आप जूम हो जाओ, अरे अरे अरे, सो, इसको थोड़ा सा हम करते हैं जूम बिकॉज वहां से अभी एक रे पास करानी है हमें। चलो कलर चेंज कर लेते हैं, ब्लू कलर आ गया है, यहाँ से हमने रे पास करी इस तरीके से, मिरर के बिल्कुल पास ही है बिकॉज पोल और फोकस में। अच्छा जब आप बनाओ ना, मेरा जैसे फोकस यहाँ है आपको पता है इसमें लेना, तो थोड़ा सा फोकस अपना इधर रख लेना, ठीक है। सो ये हमारी रे हो गई। एंड अब क्या होगा, यहाँ से हमारी लाइट गई है, वापसी कैसे कट होके कहाँ से निकलेगी, फोकस से, तो ये जाएगी इधर, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक, कोई दिक्कत नहीं है। अब अपना सेकंड रूल लगाते हैं, लेकिन उससे पहले एरोज लगा देते हैं, समझ जाना यार, ऐसे ही था और ये गया ऐसे। अब हमारी दूसरी क्या होगी, ऑब्जेक्ट के टॉप से कर्वेचर से पास होती हुई जाएगी इस तरीके से, ठीक है। अब यहाँ पे एक बात नोटिस करो कि अगर मैं इसको एक्सटेंड भी कर दूं, जितना भी एक्सटेंड कर दूं, ये इधर को जाएगी, ये इधर को जाएगी, ठीक है, इनका गैप बढ़ता जा रहा है। ऐसा नहीं है कि इन्फिनिटी पे जाके मीट होंगी। अगर दोनों पास होती तो हम कह सकते थे इन्फिनिटी में मीट होगी। यहाँ हमें दिख रहा है ये तो एक दूसरे से दूर होती जा रही है, तो मतलब इनके बीच का गैप बढ़ता ही जाएगा, ये कभी मीट होगी ही नहीं। तो मतलब क्या इमेज नहीं आएगी? आएगी इमेज, लेकिन कहाँ आएगी? यहाँ से अगर हम इसको एक्सटेंड करें, अब इसको एक्सटेंड यहाँ से कैसे करेंगे, ये हमने पकड़ा, इसको मैं ले गई इस तरीके से, यहाँ से एक्सटेंड करके इधर, इस वाले को पकड़ा हमने, इसको मैं एक्सटेंड करके ले गई, ऑब्जेक्ट के ऊपर ही रहेगा यहाँ पे, मतलब बिहाइंड द मिरर ये हमारे क्या हो रहे हैं, मीट कर रहे हैं। तो इमेज कहाँ बनेगी इस केस में, मिरर के पीछे इमेज बन रही है, ठीक है। सो अगेन यहाँ का इंटरसेक्शन पॉइंट ऊपर है तो कैसे बनेगी, ऐसे बनेगी। अब इस केस में क्या बनी हमारी इमेज, उल्टी नहीं है, हमारी इमेज कैसे बनी है, इरेक्ट बनी है, जैसा हमने ऑब्जेक्ट बनाया था वैसे ही बनी है। और क्यों बनी है, क्योंकि बिहाइंड द मिरर है, behind the mirror image virtual बनती है और हमेशा वर्चुअल के साथ हमारा इरेक्ट आता ही है, ठीक है। क्लियर हो गया। एक बार देख लेते हैं कोई एरो मिस तो नहीं किया। सी वाले में एरो नहीं किया था, ऑब्जेक्ट से यहाँ से आई थी और इधर से ही रिफ्लेक्ट बैक हो गई और वो हमने एक्सटेंड करके वहां पे आ गया। फटाफट से अपने तीन पॉइंट लिख लेते हैं। पोजीशन बता दो मेरे को, उसके बाद जी साइज बता दो और नेचर बता दो। तो पोजीशन देखो कहाँ है, इस केस में हम लिखेंगे बिहाइंड द मिरर, क्योंकि मिरर के पीछे बनी है। सो इमेज हमारी बनी है बिहाइंड द मिरर, सेकेंड चीज है हमारे पास साइज। देख लो साइज इसके कंपैरिजन में बड़ा है तो हम बोलेंगे एनलार्ज्ड। ठीक है, नेचर कैसा है, इमेज अब बिहाइंड द मिरर है तो ऑब्वियसली वर्चुअल है, रियल इमेज तो बनी नहीं रही। सो ये हमारा हो गया वर्चुअल एंड इरेक्ट। ठीक है, समझ में आ गया। नेक्स्ट रे डायग्राम पे चलते हैं। ये हमारा ऑब्जेक्ट एट सी, अगर सेंटर ऑफ कर्वेचर पे हमारा ऑब्जेक्ट है, इसको पहले जूम कर लेते हैं। सो, इस तरीके से जूम कर लिया हमने। अब हमें अपना जो ऑब्जेक्ट है ना वो बनाना है सी पॉइंट पे। सो, यहाँ पे सी पॉइंट है, यहाँ से गया एंड ये हो गया हमारा ऑब्जेक्ट। इसको थोड़ा सा मैं इसकी पोजीशन सही कर देती हूँ, यहाँ पे है। ठीक है, इस, इस पॉइंट से हमने ऑब्जेक्ट बना लिया। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, पहली जो हमारी रे होती है कैसे जाती है, कलर चेंज कर लेते हैं। सो, हमारी पहली जाएगी पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस, जो अभी इतनी देर से करते हुए आ रहे हैं। यहाँ से हमारी पहली रे गई इस तरीके से, एरो लगा लेते हैं। So let's put an arrow, यहाँ से हमने भेजी एंड अब ये कहाँ से पास होते हुए निकलेगी, हमारे फोकस से। सो यहाँ से गई और ये इस तरीके से फोकस से पास होते हुए निकल गई, लाइक this. ठीक है, अगेन एरो बना देते हैं, यहाँ से फोकस से पास हो गई। नाउ अब हम अभी तक क्या करते हुए आ रहे थे, पहली रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल फोकस से पास हुई, दूसरी रे हम सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास करते थे, बट इस केस में हमारा ऑब्जेक्ट ही सेंटर ऑफ कर्वेचर के ऊपर है। तो कैसे बनाएंगे रे, इस केस में हम क्या करेंगे, अपने आगे रूल्स पे चलेंगे। हमने एक रूल देखा था जिसमें हमने सीखा था कि अगर लाइन हमारी फोकस से पास होते आ रही है, अभी क्या है, इंसिडेंट रे पैरेलल थी प्रिंसिपल एक्सिस के और रिफ्लेक्टेड रे फोकस से पास हो रही है। अगर हमारी इंसिडेंट रे फोकस से पास होते हुए आई तो reflected ray parallel to principal axis होगी, तो वो करेंगे यहाँ पे। सो दूसरी रे हमने यहाँ से ली, सॉरी यहाँ से हमने स्टार्ट करी और उसको फोकस से हमने इस तरीके से पास करा दी। ठीक है, एरो लगा देंगे कि ये यहाँ पे ऐसे आई है। अब यहाँ पे अगर ये इंसिडेंट रे हमारी फोकस से पास होती हुई आ रही है तो वो पैरेलल होगी प्रिंसिपल एक्सिस के, मतलब यहाँ से जब रिफ्लेक्टेड रे बनाएंगे हम तो वो प्रिंसिपल एक्सिस के इस तरीके से पैरेलल होगी। ठीक है, एरो लगा देते हैं यहाँ पे। ठीक है, अब यहाँ पे हमारा पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन क्या है, ये रिफ्लेक्टेड रे है। हाँ, ये भी कंफ्यूजन हो सकती है, इस चीज को ध्यान से देखना। देखो ये और ये, एक आपको लग सकता है कि मैम यहाँ पे भी तो इंटरसेक्शन पॉइंट है तो हमने ये क्यों नहीं लिया, या यहाँ पे भी तो इंटरसेक्शन पॉइंट है हमने ये क्यों नहीं लिया। इंटरसेक्शन पॉइंट हमेशा रिफ्लेक्टेड रेस का देखा जाता है। जैसे यहाँ पे रिफ्लेक्टेड रे ये है और एक रिफ्लेक्टेड रे ये है, ये दोनों कहाँ इंटरसेक्ट कर रही हैं, इस पॉइंट पे, करेक्ट। सो हमारा ऑब्जेक्ट इस पॉइंट पे बनेगा इस तरीके से।
ठीक है, समझ में आया? अब यहाँ पे ये तो हमारा रे डायग्राम हो गया। अब इसमें हमें तीन चीजें बतानी है, पोजीशन बता दो, साइज बता दो और नेचर बता दो। तो पोजीशन क्या है हमारी, सी पॉइंट पे ही बना है, तो इसकी पोजीशन हो गई एट सी। एंड साइज क्या है, जितना हमारा ऑब्जेक्ट था उतना ही हमारा इमेज है, so we'll write same size. And last nature बताओ, मिरर के आगे बन रही है मतलब रियल है, और रियल के साथ वैसे भी दिख भी रहा है इन्वर्टेड है, तो रियल एंड इन्वर्टेड इसका नेचर हो गया, सो रियल एंड इन्वर्टेड। ठीक है, समझ में आ गया। ये हो गए हमारे चार रे डायग्राम्स, दो बचे हैं, फिफ्थ पे आ जाते हैं एट फोकस। अब हमारा जो ऑब्जेक्ट है अगर हम उसको फोकस पे रखेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे देख लेते हैं। ये लिया हमने ऑब्जेक्ट और इसको प्लेस कर दिया इस तरीके से फोकस पे। ठीक है, चलो अब आगे देखो, फोकस पे रख दिया। पहली चीज हमारी क्या होती है, कलर चेंज कर लेते हैं। पहली रे हमारी जाती है प्रिंसिपल एक्सिस के इस तरीके से, एरो बना लेते हैं। ये हमारी आगे इंसिडेंट रे कहाँ से पास होती हुई जाएगी, फोकस से ही पास होती हुई जाएगी, which means जहां पे हमारा ऑब्जेक्ट है वहीं से ही पास होते हुए ये इस तरीके से निकल गई। एरो भी बना दो, ये बन गया हमारा एरो। ठीक है, पहली चीज ये होगी। दूसरी क्या रूल है हमारा, अब जो हमने वो किया था हम अपना पहले से ही जो चल रहा है उसी पे ही करेंगे, क्योंकि सिंपली यहाँ से तो सी से भी पास करा सकते हैं। सो, ये ऑब्जेक्ट से हमारी इंसिडेंट रे आएगी और ये इस तरीके से सी से पास होती हुई जाएगी। ठीक है, अब इसको हम यहाँ पे एरो लगा के बता देते हैं कि ये इस तरीके से आई और यहीं से ही वो इसी पाथ पे रिफ्लेक्ट बैक भी होगी, क्योंकि सी से जो लाइन आती है वहीं से ही वापस चली जाती है। बट हमें यहाँ रिफ्लेक्टेड रेस का अपना वो तो मिला नहीं इंटरसेक्शन पॉइंट, सो हम यहाँ पे इमेजिन ही कर सकते हैं कि ये ऐसे ऐसे आगे आगे जाएगी और ये फिर आगे आगे ऐसे ऐसे जाके दिख रहा है आपको पास पास आ रही है, तो मतलब इन फ्यूचर कहीं इन्फिनिटी पे जाके ये हमारी क्या होगी, मीट होगी। और जब इन्फिनिटी, अब सोचो अगर इतनी पीछे जाके बनेगी तो हमारी इमेज कितनी ज्यादा बड़ी बनेगी, करेक्ट। सो मतलब इन्फिनिटी पे मीट होगी और इमेज बहुत बड़ी बनेगी। सो यहाँ पे जो हमें चीजें लिखनी होती है वो लिख लेते हैं। इसकी पोजीशन बताना है हमें, इसका साइज बताना है, इसका नेचर बताना है। तो पोजीशन कहाँ है, कहाँ जाके इमेज बनेगी, इन्फिनिटी पे, तो इसकी पोजीशन हो गई इन्फिनिटी। एंड नेक्स्ट हमें बताना है साइज कितना होगा। अब इतनी दूर अगर बनेगी तो वो कितना ज्यादा बड़ा होगा। सो हम इसको लिखेंगे हाईली एनलार्ज्ड। ठीक है, मतलब काफी बड़ी इमेज बनेगी हमारी। और नेचर क्या होगा, देखो यहाँ पे जाके बनेगी, मिरर के इधर ही बन रही है, तो मिरर के इधर ही अगर बन रही है तो इमेज तो हमारी रियल है और रियल के साथ हमेशा ही इन्वर्टेड आता है। सो रियल और इन्वर्टेड बनेगी। ऑल्सो हमें दिख भी रहा है इंटरसेक्ट तो इधर ही करेंगे तो उल्टी इमेज ही बनेगी। सो इस तरीके से हम बता सकते हैं कि ये सारी तीनों चीजें इसकी होंगी। ठीक है, लास्ट रे डायग्राम पे चल लेते हैं। लास्ट रे डायग्राम है ऑब्जेक्ट एट इन्फिनिटी। यूजली जब भी आप पढ़ोगे तो हमेशा सबसे पहले हम ये वाला लेते हैं, बट मैंने नहीं लिया था because इसमें कुछ ऐसी इधर उधर की चीजें थी जो मैं चाहती थी स्टार्टिंग में ही आप कंफ्यूज ना हो, इसलिए मैंने ये लास्ट में लिया है। चलो अब हमें उन्होंने बोला है कि ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे है। ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे है मतलब कहीं बहुत दूर हमारा ऑब्जेक्ट पड़ा हुआ है। सो, अब वैसे हमने क्या किया था, यूं हम ऑब्जेक्ट बनाते थे और यहाँ से रेज भेज देते थे जहां पे भेजनी होती है, बट इसमें तो ऑब्जेक्ट ही हमारा इन्फिनिटी पे है, तो रेज इसमें कैसे बनाएंगे? इसमें हम रेज बनाते हैं, नॉर्मली बात कर लेते हैं कि एक रे इस तरह से पैरेलल बना ली हमने और एक हमने यहाँ से पैरेलल बना ली, क्योंकि ये इन्फिनिटी से जो हमारा ऑब्जेक्ट है इन्फिनिटी पड़ा हुआ है, तो हम मान रहे हैं भाई ऐसे करके रेज आ रही है, क्योंकि हमारे पास टिप तो है नहीं ऑब्जेक्ट की। सो, इस तरीके से हमने बना ली। अब देखो जरा क्या होगा, यहाँ पे एरो बनाते हैं इसके, यहाँ पे एक इंसिडेंट रे आई मेरे पास, एक इंसिडेंट रे आ गई मेरी यहाँ से। अब ये दोनों ही पैरेलल है प्रिंसिपल एक्सिस से, कट कहाँ करेंगी? फोकस पे। सो ये पास होगी इस तरीके से फोकस से, एंड यहाँ पे भी इसी तरीके से ये पास होगी फोकस से। एरो बना लेते हैं इसके, ये गई रिफ्लेक्टेड रे, यहाँ से ये रिफ्लेक्टेड रे गई। सो यहाँ पे ये फोकस पे रिफ्लेक्टेड रे मीट हो रही है। अब इसमें तो हमें और दूसरा सी से पास वास कराने की कोई जरूरत ही नहीं है, क्योंकि यहीं पे हमें दो चीजें मिल गई एंड हमारी रिफ्लेक्टेड रे हमारी फोकस से पास हो गई है। सो अब क्या करेंगे, सिंपल अपनी जो तीन चीजें बतानी है वो लिख दो, पोजीशन बता दो, साइज बता दो एंड नेचर बता दो। सो देखो पोजीशन क्या होगी इसकी, यहाँ पे एट फोकस, मतलब जो हमारी इमेज बनेगी वो फोकस पे बनेगी। एंड साइज क्या होगा, आप खुद इमेजिन करो, फोकस पे बिल्कुल ऐसे पॉइंट साइज है, तो मतलब जो जो इमेज है उसका भी बिल्कुल पॉइंट साइज, मतलब बहुत ही स्मॉल। सो या तो इसको आप लिख सकते हो हाईली डिमिनिश्ड, या आप इसको लिख देना पॉइंट साइज, वो भी चलेगा बिकॉज बिल्कुल बहुत छोटी बनेगी। अच्छा नेचर कैसे बताओगे आप, जब इतनी छोटी है तो कैसे पता चलेगा कि भाई ऐसे बन रही है या ऐसे बन रही है? सो, इसमें सिंपल है, हमें पता है मिरर के आगे बन रही है तो क्या होगी, रियल इमेज होगी, और अगर इमेज रियल बन रही है तो वो हमेशा ही इन्वर्टेड होती है। So that means real and inverted image बनेगी, ठीक है। अब स्टार्टिंग में ही मैं आपको कंफ्यूज नहीं करना चाहती थी कि रियल के साथ हमेशा इन्वर्टेड आता है या हाईली डिमिनिश और ये सब, इसलिए मैंने ये लास्ट में लिया। सो, ये थे हमारे concave मिरर के छह ray diagrams. आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गए हो, जिसमें भी कंफ्यूजन हो प्लीज उसे दोबारा से देखना। एंड सबका अब आप हर जब ऑब्जेक्ट की पोजीशन है तो उसका नेचर क्या होगा, इमेज की पोजीशन क्या होगी और उसका साइज क्या होगा, ये भी आप अच्छे से बता पाओगे, ठीक है। तो रटने की जरूरत नहीं है, इससे हमें पता चल जाएगा। So this was about ray diagrams on concave mirror. अब हम कन्वेक्स मिरर के भी जो दो ray diagrams है वो डिस्कस करेंगे, but in the next video. So I will see you all in the next video. Then take care and bye bye.